ओके, तो हमने देखो देखा था कि पॉट्सडैम करके यहाँ पे जो है कॉन्फ्रेंस हो रही थी, जब वॉर यहाँ पे ख़त्म भी नहीं हो रही थी, उसके दौरान जो है ये लोग स्ट्रीमलाइन करना चाह रहे थे कि वॉर के बाद हम क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन टेंशन जो है वो यहाँ पे एक न्यू टेंशन जो है वो इमर्ज कर रही थी बिटवीन दी सोवियत यूनियन और यूएसए के बीच में, ठीक है। अब uh, क्या होता है कि ट्रूमैन जो होता है उस टाइम का जो प्रेसिडेंट होता है यूएसए का, वो अपनी एक डॉक्ट्रिन लेके आता है, ठीक है। अब जो कम्युनिज्म था वो तो इनका पुराना दुश्मन था, कैपिटलिज्म को सस्टेन करने के लिए दे वांटेड कि कम्युनिज्म जो है वो स्प्रेड ना हो। तो ट्रूमैन जो है वो क्या करना चाहता था, कंटेन करना चाहता था, किसको, कम्युनिज्म को कंटेन करना चाहता था। उसकी वजह से ये क्या करते हैं, ये जब जब ये सारी यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो है इफ़ेक्ट हो जाती हैं, ठीक है, तो उसको क्या करते हैं ये लोग एड प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं ताकि ये जो सोवियत है वो यहाँ पे आके इंटरवीन ना कर पाए और ये हमारे इन्फ्लुएंस में रहे, जो सारी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। अब आप इन्फ्लुएंस में कैसे रखते हो इनको, कम्युनिज्म से बचाने के लिए, इन्फ्लुएंस में रखने के लिए इन्होंने क्या लाया था, इन्होंने यहाँ पे कंटेनमेंट पॉलिसी लाई थी। कंटेनमेंट पॉलिसी के अंडर यहाँ पे क्या कर रहे थे ये लोग जो थे, इकोनॉमिक एड प्रोवाइड करना स्टार्ट करते हैं उस यूरोप में, ठीक है। तो जितने भी यहाँ पे कंट्रीज़ हैं वो मार्शल प्लान ज्वाइन करते हैं और मार्शल प्लान के काउंटर में जो सोवियत यूनियन था वो भी अपनी जो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ होती हैं, ठीक है, वो सारा पैसा जो है अमेरिकन पैसा ना लेने यहाँ पे स्टार्ट करें, उनको प्रिवेंट करने के लिए क्या करती है यहाँ पे यूएसएसआर मोलोटॉव प्लान लेके आता है कि ठीक है वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं वो किससे एड ले रही हैं, वो मार्शल प्लान के अंडर यूएसए से पैसा ले रही थी रिकंस्ट्रक्शन के लिए। और इसी दौरान कौन आ रहा है, आईबीआरडी जो वर्ल्ड बैंक का जो एजेंसी थी जो यूरोपियन एड दे रही थी, यूरो, यूरोपियन कंट्रीज़ को एड दे रही थी, वर्ल्ड बैंक का डेवलपमेंट हो रहा है, है ना, हमने इंस्टीट्यूशंस पढ़े थे इकोनॉमी में, तो वो सब जो है वो इसी दौरान जो है आ रहे हैं मार्शल प्लान के थ्रू। फिर मोलोटॉव प्लान इसको काउंटर कर रहा था। तो हमेशा इस टाइम क्या हो रहा था कि एक कुछ भी स्टेप किसी कंट्री के द्वारा लिया जा रहा था, स्पेशली यूएसए कोई स्टेप ले रही थी, उसके काउंटर में क्या हो रहा था, सोवियत यूनियन भी उसको एक ऑपोजिट स्टेप ले रहा था, ठीक है। तो एकदम टक्कर की लड़ाई जो थी, COLD WAR यहाँ पे चल रही थी। ओके, फिर मेन जो फोकस आ जाता है बीच में आपका क्या पड़ गया था, यहाँ पे जर्मनी पड़ गया था। जर्मनी जो था उसको चार हिस्सों में हमने देखा था डिवाइड कर लिया था। ये ये चारों जो कंट्री थी, ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और रशिया, इन चारों जो भी विनिंग कंट्रीज थी इन लोगों ने डिवाइड कर लिया था। इनफैक्ट इन्होंने जो बर्लिन था उसके भी चार हिस्से जो थे वो डिवाइड कर लिए थे। लेकिन क्या होता है, ये जो पूरा रशिया के अंडर जो बर्लिन होता है इसकी अंदर ये ये पूरा रशिया के पोर्शन में आ रहा था, अं, अंदर वाला जो एरिया था ये बर्लिन जो कैपिटल था वो इसमें यहाँ पे ब्लॉकेड कर देते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, बर्लिन ब्लॉकेड। जब बर्लिन ब्लॉकेड ये लोग कर लेते हैं तो तब यहाँ पे जो ये सारी कंट्रीज़ हैं, जो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, इनको रियलाइज़ हो, होता है कि जो रशिया है वो आपका क्या कर सकता है, एग्रेशन दिखा सकता है, और अग्रेशन दिखाने की वजह से हमें इसको काउंटर करना पड़ेगा मिलिटरीली। तो क्या होता है, नेटो का गठन होता है, ठीक है, कि आप अब इसको प्रिवेंट करने के लिए, मतलब आप हम पे अटैक करोगे तो आप सब पे अटैक करोगे, तो एक ही कॉन्सेप्ट जो है सिक्योरिटी का, कलेक्टिव सिक्योरिटी का एक आने लगता है, ठीक है। ये जो बर्लिन ब्लॉकेड रहता है सक्सेसफुल नहीं हो पाते, क्योंकि एयर सप्लाईज से यहाँ पे ये पूरी जो सप्लाईज थी ये ब्लॉकेड वर्क नहीं करते, क्योंकि जो यू जो यहाँ पे अमेरिका है और जो ब्रिटेन है वो अपना एरोप्लेन से जो है वो सामान भेज रहे थे, ठीक है, तो सक्सेसफुल ये नहीं हो पाता है। बट एक आइडिया ये 1948 में यहाँ पे लगा, ये ब्लॉकेड के बाद लगा दिया गया था कि आपको यहाँ पे नेटो जैसे संस्था, आपको मिलिट्री अलायंस की ज़रूरत है, ठीक है, ओके। फिर यहाँ पे नेटो आ जाता है, ठीक है, और ने, नेटो जब आता है तो 1955 में ऑब्वियसली उसके ऑपोजिशन में क्या आएगा, कोई ना कोई पैक्ट जो है, मिलिट्री पैक्ट जो है वो रशिया भी सोवियत भी साइन करेगा, तो उसके काउंटर में, नेटो के काउंटर में यहाँ पे क्या आता है, वॉरसॉ पैक्ट जो है वो आता है, ठीक है। अब वॉरसॉ पैक्ट आता है, उसके बाद यहाँ पे 49 में क्या हो रहा है, मिलिट जो न्यूक्लियर टेस्ट हैं वो यहाँ पे हो रहे थे, किसके द्वारा हो रहे हैं, सोवियत के द्वारा हो रहे थे, ठीक है। तो अब जब एक जब न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट करेगा कोई भी कंट्री, तो ऑब्वियसली यूएसए जो है उसकी, उसको यहाँ पे थ्रेट फील होगा कि भाई ऐसे कैसे कि हम हम अभी इकलौते एक न्यूक्लियर न्यूक्लियर पावर थे, लेकिन एक कंट्री जो है वो हमें चैलेंज करने के लिए आ गई है, and that too a communist country, ideologically हम बिल्कुल ऑपोजिट हैं। तो इसीलिए यहाँ पे एक जो है आर्म्स की रेस जो है वो चालू होगी। और आपने देखा था कि ये जो पूरी कंटेनमेंट पॉलिसी जो थी ट्रूमैन की, उसको, उसमें, उसके अंडर यहाँ पे बहुत सारे देश जो थे वो पहले ऑलरेडी जा चुके थे, कम्युनिज्म, कम्युनिस्ट कंट्रीज ही बन चुकी थी, ठीक है। तो अब इनका कोशिश था कि ये सारी कंट्रीज जो हैं ये एक एक करके अगर ऐसे जाएँगे तो ये इनका पूरा डोमिनो इफेक्ट जो है वो होगा। लास्ट में आप देख रहे हो कि इंडिया है, इंडिया भी आपको पता था कि थोड़ा बहुत जो था सोशलिज्म से इंस्पायर्ड था। आवाज़ आ रही है सबको?
Yes ma'am.
Okay, मुझे लगा मैं माइक ऑन करना ऑन करना भूल गई। ओके, ठीक है, तो इन्फ्लुएंस से ये जो है बचा रहा है यूएसए कम्युनिज्म के इन्फ्लुएंस से। ओके, फिर COLD WAR देखो स्टार्ट होती है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं Suez Canal Crisis जो है हम उसको देखते हैं, फिर हम यहाँ पे कोरियन वॉर, कोरियन वॉर हमने ये हम कोरियन वॉर हम देख चुके थे ना,
No ma'am.
Okay तो आ, देखो बहुत जगह क्या होता है कि सोवियत और यूएसए दोनों क्या कर रहे हैं अपनी डायरेक्टली तो फायर लड़ाई कर नहीं पा रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं ये इनडायरेक्टली जाके लड़ाई कर रहे थे। तो सबसे पहले ऐसा कुछ इशू जो हो रहा है जो ये बाहर किसी कंट्री में लड़ाई कर रहे हैं आपको पता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो यूएसए है वो अपनी आइसोलेशनिस्ट पॉलिसी मतलब वो पहले जो आइसोलेशन में रहता था किसी वॉर में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा था सिर्फ़ ट्रेड में पार्टिसिपेट कर रहा था वो उसने पॉलिसी अपनी ख़त्म कर दी। अब वो क्या करेंगे वो एक वर्ल्ड ऑर्डर बनाने के लिए अपना एक इंटरवेंशन है हर कंट्री में वो रखेंगे ताकि उनके हिसाब से जो है स्टेबिलिटी रहे पूरी दुनिया में। तो अब धीरे धीरे जाके जहाँ पे भी इनको मौका मिलेगा वहाँ पे जाके ये अपना ऑर्डर जो है इस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे कोरिया में जो है वो फाइटिंग शुरू होती है। किस बेसिस पे होती है? यहाँ पे सोवियत, आप देख रहे हो कि ये ऊपर वाला जो हिस्सा है, ठीक है? ये किसके पास में है? ये चाइना के पास है। चाइना चाइना में जो है PRC People's Republic of China जो कम्युनिस्ट पार्टी थी वो यहाँ पावर में आ चुकी थी, ठीक है 1949 में। और ये रशिया है, ये भी कम्युनिस्ट है। तो ऊपर वाला हिस्सा बहुत ही स्वाभाविक है कि ये वाला पूरा किसके इन्फ्लुएंस में रहेगा? यहाँ पे कम्युनिज्म के इन्फ्लुएंस में रहेगा। तो अब यूएसए को डर लगता है कि भाई यहाँ पे पूरा जो है कम्युनिज्म का जो है स्प्रेड ना हो जाए। तो अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पे क्या हुआ कि ये डोमिनो इफ़ेक्ट जो है पूरे का पूर, हर जगह पे ये दिखेगा एशिया में। तो उस डोमिनो इफ़ेक्ट को ये प्रिवेंट करना चाहते थे। तो उस तो ये क्या होगा यहाँ पे नीचे वाले हिस्से में क्या होगा कि ये यूएसए जो है यहाँ पे पूरे अपने सैनिक जो है उनको भेजने लगेगा और यहाँ पे लड़ाई स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है? अब बीच इसका ऑप्टिमम लेवल जो है मतलब ये लड़ते लड़ते इस वाले जोन में जो है यहाँ पे लड़ाई जो है वो होने लगेगी, ठीक है? और ये यहाँ पे आके जो है पूरा सीज फायर जो है वो डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है? यूजुअली क्या था यहाँ पे किस तरीके से लड़ाई स्टार्ट हुई कि ये जो है ऊपर वाला हिस्सा जो है कम्युनिज्म वाला हिस्सा है, क्यों यहाँ पे यूएस को मौका मिला कि भाई ये यहाँ पे अपनी मिलिट्री लेके आए? तो शुरुआत जो है वो हुई, शुरुआत जो होती है वो कहाँ होती है? नॉर्थ कोरिया जो है वो अटैक कर देता है नीचे वाले हिस्से पे, ठीक है, साउथ कोरिया पे। तो जब ये अटैक करता है तो अब अब तो फिर यूएसए को लगता है कि भाई ये जो है पूरा कंट्री हो जाएगा कम्युनिस्ट, अब तो हमें बचाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कंट्री जो है क्या होता है, इस, इसमें यूएसए जो है अपनी मिलिट्री भेजता है और अपनी भी नहीं मतलब यूनाइटेड नेशंस की तरफ से यहाँ पे मिलिट्री भेजी जाती है, ठीक है, ताकि ये जो ये अब लड़ते लड़ते एक यहाँ पे बीच में आपकी क्या बनाई जाएगी, एक डीमिलिटराइज्ड लाइन बनाई जाएगी कि भाई ये जो है बीच में एक बॉर्डर बन जाएगा, ठीक है, और उसके अलोंग जो है आपको ना उस यहाँ पे जो है मिलिट्री जो नहीं होगी वो नहीं आप रख सकते हो, ठीक है, डीमिलिटराइज करने की कोशिश करी जाएगी। यूएन की जो फोर्सेस हैं वो दोबारा से जो पहले इन्होंने नॉर्थ कोरिया ने इन्वेट करके कैप्चर कर लिया था, उसको दोबारा कैप्चर कर लेंगे और ये बीच वाला जो थर्टी एट पैरेलल वाली लाइन थी उसके अलोंग जो है बॉर्डर आ जाएगी। बॉर्डर पहले जो थी वो पहले इस लैटिट्यूड के बेसिस पे थी, बाद में थोड़ा सा अभी इस तरीके से, ठीक है। तो ये अभी भी बॉर्डर है, वो हमने देखा था कि ये कौन सा है, मिलिटराइज जोन जो है यहाँ पे रखा जाता है ना, यहाँ की इसकी मिलिट्री है, मतलब एक बफर जोन जो है, एक, एक जोन जो है के बीच में बना दिया गया है, ठीक है। तो नीचे जो है कैपिटलिज्म का इन्फ्लुएंस है, ऊपर जो है कम्युनिज्म का इन्फ्लुएंस है। तो एक कंट्री जो है वो डिवाइड हो गई दोनों आइडियोलॉजीज के बेसिस पे, ठीक है। ओके, तो यही पूरी कहानी थी। अब ये पूरा यहाँ पे पेट्रोलिंग वगैरह होती है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि जब ट्रंप और कोई भी सबसे पहला जो प्रेसिडेंट मिला था इस एरिया में वो था ट्रंप, और ट्रंप जो थे वो किम जोंग उन से मिले थे, ठीक है। तो ये वो पूरा यही वाला एरिया था, डीमिलिटराइज वाला एरिया था, ठीक है। ओके, फिर हमने देखा था, ओके ओके, फिर ये शायद मैं सब आपको पढ़ा चुकी हूँ, आप लोगों को याद नहीं है? वॉर्सो पैक्ट वगैरह सब मैंने पढ़ाया है, नाम भी पढ़ाया है।
मैम अभी उसका फोटो देखा तो याद आया।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है, चलो फिर हम आगे चलते हैं।
मैम।
हमने देखा था कि हंगरी का मैंने आपको इन्वेजन बताया था कि सबसे पहली बार ये ऐसा इंसिडेंट देखा जाता है जब रशिया जो है, जो सोवियत जो है वो कहीं टैंक लेके किसी और कंट्री में कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, जिस तरीके से अभी हो रहा है। तो ये जो सबसे पहला इंसिडेंट देखा गया था वो हंगरी में देखा गया था, जहाँ स्टूडेंट्स जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स का प्रोटेस्ट जो है वो आ, जो था वो दबा दिया गया था, बहुत ही हेवीली यहाँ पे मिलिट्री ने उसको पूरा रोक दिया था, ठीक है। फिर हम देखे थे कि जो यूएस यूएसए और यूएसएसआर है वो दोनों स्पेस के एरियाज में जो थे वहाँ पे भी कंपटीशन इनका चल रहा था। तो आ, सबसे पहला तो जो है वो स्पुतनिक आपका फर्स्ट सैटेलाइट लॉन्च करती है यूएसएसआर। उसके बाद जो है उसके एक साल बाद ही इनको ज़रूरत पड़ती है कि भाई हमें जो है नासा बनाना पड़ेगा। फिर आ, ये लोग यूएसएसआर क्या करता है, यूरी गैगरिन को भेज देता है, सबसे पहला ह्यूमन बीइंग बनता है ये जो जो स्पेस में एटलीस्ट जा रहा है। फिर यूएसए जो है वो भी कहते हैं कि अरे अब तो यूएसएसआर ने भेज दिया है तो हमें भी अब अपोलो मिशन जो है वो लॉन्च करना पड़ेगा। इसके ऊपर बहुत सारी कंट्रोवर्सी है अपोलो में कि भाई ये जो था पूरा मेडअप ये सिचुएशन था और ऐसा कुछ नहीं था कि सच में इन्होंने भेजा था किसी को मून पे, लेकिन इसके ऊपर बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हैं, ठीक है। अभी तो फ़िलहाल टेक्निकली यही है कि यहाँ पे जो है फर्स्ट ह्यूमन भेजा गया था, ठीक है। और फिर पूरा यहाँ पे एडवांसमेंट जो है वो चल रहा है। अभी भी आप देखो देखोगे कि हाइपर जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं, ठीक है, वो आप देख रहे हो कि उसमें भी यूएसए लैक कर रहा है, तो USA needs to pick up. और यूएस जो यूएसए जो रशिया है उसने काफ़ी ज़्यादा मिसाइल्स में ग्रोथ हासिल की है, ठीक है।
ओके, तो जर्मनी में आप देखो कि जर्मनी का पूरा विभाजन हो गया है, जो ईस्टर्न साइड था और जो वेस्टर्न साइड था वहाँ पे पूरी बर्लिन वॉल जो है वो क्रिएट हो जाती है 1961 तक, ठीक है। तो वो किस बेसिस पे हो रहा है? आइडियोलॉजीज की बेसिस पे ही हो रहा है। आधा हिस्सा कौन रख रहा है? जो जो रशिया था, और आधा हिस्सा कौन रख रहा है? जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज और जो यूएसए था उसके इन्फ्लुएंस में है, ठीक है। ओके, फिर हमने क्यूबन मिसाइल क्राइसिस देखी थी। Cuban missile crisis I guess आप सबको याद होगी, जो आपका बे ऑफ पिग वाला इन्वेजन था, इन लोगों ने यहाँ पे मिसाइल्स लगा दी थी, ठीक है, याद है ना सबको?
Yes ma'am.
Okay Okay great, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं।
Yes ma'am.
ओके, अब सबसे पहले हम देखते हैं 1956 की ही हम बात करते हैं कि एक Suez Canal Crisis जो है वो यहाँ पे इमर्ज करती है। तो ये COLD WAR के टाइम पे ही हो रही है। और बेसिकली क्या होता है कि आपको पता है जब यहाँ पे कॉलोनी, जब इनकी कॉलोनीज थी तो इजिप्ट में क्या हो रहा था कि आप यहाँ पे क्या हो रहा है, पूरा जो ट्रेड है वो पूरा हो रहा था, ठीक है, मैं आपको देखते हैं। तो पूरा ट्रेड यहाँ पे हो रहा था, सबको सबको घूम के जाना पड़ता था, अपना कुछ भी सामान जो था वो बेचने के लिए सबको घूम के जाना पड़ता था। बहुत समय से ये बात चल रही थी कि भाई अगर हम यहाँ से क्या करें, हम यहाँ से कोई एक एक केनाल जो है, आर्टिफिशियल केनाल जो है वो बना दें तो हमारा बहुत काम बच जाएगा और हमारा जो रूट है वो बहुत छोटा हो जाएगा। तो 1856 में ये बात चलती है कि भाई हमें यहाँ पे चाहिए, हमें ये पूरा जो केनाल है वो बनाना चाहिए। उससे क्या होगा, ट्रेड जो है हमारा इंडिया में जो हम सामान बेचते हैं और ख़रीदते हैं, रॉ मटेरियल्स हम लेके आ रहे हैं, वो पूरा जो है हमारा आसानी से होने लगेगा। तो 1856 में French कहते हैं कि भाई हम ये क्या करेंगे, यहाँ पे बिल्डअप करेंगे। अब ये जो है आप देख रहे हो जोग्राफिकली कितना बड़ा एरिया है, ये कोई एक आदमी तो बैठ के बना नहीं सकता है, यहाँ पे बहुत सारी लोगों का कंट्रीब्यूशन चाहिए होगा। तो फ्रांस जो है वहाँ पे एक बंदा था, ठीक है, वो उसको बिल्डअप करना चाहता था, लेकिन इसको सपोर्ट जो है वो नहीं मिलता है। ऊपर से ब्रिटिश जो है वो इसका विरोध करता है कि भाई अगर इनको ये इजी वे जो है वो मिल जाएगा तो ये क्या करेंगे, French जो है हमें परेशान करना चालू कर देंगे, और ब्रिटेन जो है ये ये किनाल को बनाने के लिए परमिशन जो है नहीं दे रहा था। बल्कि यहाँ पे क्या हो रहा था कि जो पैसा यहाँ पे बैंक्स जो थे वो यहाँ पे ब्रिटेन डोमिनेट कर रहा था, तो किसी भी बैंक से यहाँ पे फ्रांस जो है वो पैसा नहीं ले पा रहा था। लेकिन इवेंचुअली क्या होता है कि फ्रांस जो है वो कैसे तैसे करके जो जो बंदा यहाँ पे बना रहा है, जो जो कंपनी, प्राइवेट कंपनी यहाँ पे बना रही है इसको, वो आ, कैसे तैसे करके अपने शेयर्स को बेच के और मनी जो है वो पूरा यहाँ पे बोरो करते हैं मार्केट से, उस टाइम भी वो लोग बोरो कर रहे हैं, ठीक है।
तो इसको बोरो करा जाता है और इसका 52 परसेंट का जो है इस कंपनी का, ये फ्रांस के हाथ में होता है। बाकी जो इसका 40 48 परसेंट या जितना भी होता है, वो इजिप्ट का जो रूलर होता है उसके हाथ में होता है, ठीक है। अब ब्रिटेन का यहाँ पे कुछ रोल नहीं है। अब 1875 में क्या होता है कि आ, ये जो है ब्रिटेन यहाँ से स्ट्रेट पहले तो यहाँ से ट्रेड जो है वो चालू होने लगती है, फिर ब्रिटेन जो है वो भी यहाँ से ट्रेड करने लगता है। ब्रिटेन को लगता है कि यार ये तो बड़ा अच्छा रूट है, है ना, यहाँ से तो हम बड़े अच्छे से सामान जो है वो बेच पा रहे हैं। तो ब्रिटेन को लगता है कैसे तैसे करके ये जो पूरा इस इस रूलर का जो पूरा स्टेक है वो हमारे पास आ जाए, और ऐसा इनको मौका मिलता है 1875 में। ये जो पाशा जो रूलर होता है, ठीक है, यहाँ पे पाशा रूलर होता है, वो जो होता है क्या उसको पैसों की ज़रूरत होती है, ठीक है, जो भी अपने उसके खर्चे होंगे जिसकी वजह से वो क्या करता है, ये स्टेक जो इस कंपनी में होता है, अपना स्टेक जो होता है इजिप्ट का, वो बेच देता है किसको, ब्रिटेन को बेच देता है। अब ब्रिटेन को तो भाई मज़े आ गए, उसको 52 परसेंट जो है ये French जो है वो होल्ड करेगी और जो ये 48 परसेंट जो जो भी होल्डिंग होगी वो ब्रिटेन होल्ड करेगा, ठीक है। तो ब्रिटेन पहले तो बहुत अपोज कर रहा था, लेकिन अब उनका स्टेक आ गया इस कंपनी में। This is a private company, ठीक है। तो ये दोनों जो हैं एक तरीके से इसको पूरा कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। फ्रांस ने जब ये पूरा बनाया था तो इसने इसको सौ साल तक के लिए लीज पे लिया था कि भाई हम जो हैं इसको लीज पे ले रहे हैं, हमारा इस पे पूरा अधिकार होगा, ठीक है। तो ये अब लीज कब ख़त्म होगा, 1956 में ख़त्म होगा लीज, ठीक है। अब उस उस समय 1952 के आसपास यहाँ पे क्या हो रहा है, बहुत पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है इजिप्ट में, ठीक है। तो इजिप्ट में इंस्टेबिलिटी होने की वजह से यहाँ पे मिलिट्री कू होता है 1952 में, और एक नया बंदा जो है, एक नया रूलर जो है वो आता है। He was a military dictator only, मतलब मिलिट्री से एसोसिएटेड होता है। और उस टाइम 1952 में तो नहीं आता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा, ये नासिर इसका नाम होता है, ये सपोर्ट करता है उस टाइम इनके कू को। और ये उसके दो तीन साल बाद ही विंस दी पूरा ये गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट में ये आ जाता है नासिर। अब ये यहाँ पे कहता है कि सबसे पहला जो ये काम कहता है, ये कहता है कि हम आसवान डैम बनाएंगे, ठीक है। आसवान डैम आपने सुना होगा, इजिप्ट में आसवान डैम जो है, आसवान डैम हमने देखा था ना ज्योग्राफी में। तो उसी टाइम ये जो अब्दुल नासिर है ये कह रहा है कि हम आसवान डैम जो है उसका कंस्ट्रक्शन करेंगे और उससे जो है इकोनॉमिकली हमें बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। तो ऐसे करके ये वादे कर रहे हैं। He was a very popular leader, बहुत ही यंग होता है और काफ़ी पॉपुलर ही होता है, ठीक है। और दूसरा काम ये ये करता है कि ये जो Suez Canal है, ये कहते हैं कि अब तो 1956 आ चुका है, 1956 में तो तुम्हारा 100 साल का लीज जो है इन कंपनीज का वो ख़त्म ही होने वाला है। हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे इसको कर देते हैं नेशनलाइज।
अब ये जो है पूरा कंपनी का जो स्टेक होता है उसको उस उस दिन के मार्केट प्राइस पे खरीद लिया जाता है, जितने भी शेयर्स होते हैं वो खरीद लेते हैं और जो सरकार है उसको नेशनलाइज कर देते हैं। आपको समझ आता है ना अब नेशनलाइजेशन का मतलब क्या है? उस कंपनी को एक्वायर करना, जैसे कि अब उसके शेयर्स अगर दस रुपये का मिल रहा है मार्केट में तो उसके जितने भी दो करोड़ अगर उसके शेयर्स हैं तो वो पूरे दो करोड़ शेयर्स को मल्टीप्लाई करके उसकी वैल्यू से खरीद लेना, ठीक है। अगर ये पूरा गवर्नमेंट कर रही है ये काम खरीदने का तो उसको हम क्या कहते हैं, नेशनलाइजेशन कहते हैं। नेशनलाइज ये हो जाता है तो आपको पता है कि ये फ्रांस और ब्रिटेन को तो अच्छा नहीं लगेगा because they are use to it. और एक चीज़ और थी कि हमने देखा था कि 1875 में जो पाशा था, वो जो रूलर था उस वो अपने जब स्टेक बेच देता है ब्रिटेन को, तो आप कह सकते हो कि एक कंट्री में ये जो कैनाल है वो एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन उस कंट्री का कोई अधिकार नहीं रहता है उस कैनाल पे। तो कंट्रोवर्सी तो आगे जाके होगी, कुछ ना कुछ नेशनल नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट्स बाद में आएंगी, ठीक है। तो अब्दुल नासिर जो है इसको क्या कर रहा है, ये लीगली कर रहा है वो सब कुछ, लेकिन बाद में ये कंट्रीज जो होंगी ऑफेंड हो जाएंगी, मतलब वो कहेंगे कि ये तो हमारे हाथ से बहुत ही इंपॉर्टेंट केनाल हमारे हाथ से चला जाएगा, जो कि इनका ट्रेड इफेक्ट होने लगेगा, ठीक है। तो अब देखो ये लोग, और दूसरी बात यहाँ पे क्या होती है कि यूएसए जो चाह रहा है कि वो फ्री ट्रेड हो, तो ये लोग Suez Canal से क्या चाहते हैं, ये चाहते हैं कि फ्री मूवमेंट हो। जब ये पावर में आएगा नासिर, ये कहेगा कि ये जो इसराइल है, ये जो पूरा इसराइल देख रहे हो ना, तो आपको पता है कि इसराइल और अरब कंट्रीज़ में कॉन्फ्लिक्ट चल रही थी, है ना, अरब कंट्रीज़ में। तो जो इजिप्शियन कंट्री है वो भी एक अरब कंट्री ही थी। तो ये कहते हैं कि भाई हम इसको, ये वाले एरिया में, ये क्या है, स्ट्रेट ऑफ तिरान है, ये वाला आपको जो स्ट्रेट दिख रहा है क्या क्या बोलते हैं हम, स्ट्रेट ऑफ तिरान। ये क्या पूरा जो है ये किस, ये सिनाई पेनिनसुला कहलाता है, ठीक है। ये एरिया जो है इसको इसराइल को ये कर देते हैं ब्लॉक, कि तुम भाई इसराइल जो है इधर से आप नहीं जा सकते हो, रेड सी में आपको अब आना बंद, ठीक है। तो ये एक तरीके के चोकिंग पॉइंट जो है स्ट्रेट ऑफ स्ट्रेट ऑफ तिरान है, और वहाँ से इनका आना बंद कर देते हैं। अ, तो अब इसराइल के पास भी मौका आ जाता है, उसको भी एक बहाना मिलता है कि भाई ऐसे तो आप हमारा ट्रेड जो है वो हैम्पर कर रहे हो, तो एक यहाँ पे नासिर के अगेंस्ट इसराइल के साइड से भी सेंटिमेंट जो है वो आएगा, ठीक है। तो अब ये तीनों कंट्रीज़ जो इसराइल है, ब्रिटेन है और आपका जो फ्रांस है, ये तीनों मिलके एक प्लान बनाएंगे, ठीक है। तो आ, ये जो है एक तो इसको नेशनलाइज कर देगा, ऊपर से ये जो है ब्लॉक कर देगा, ठीक है, और प्लस ये स्ट्रेट ऑफ तिरान वाला एरिया भी जो है ब्लॉक कर देगा। और ये और और जो ब्रिटेन है वो कहेगा कि भाई ये जो पूरा Suez Canal था ये आपने थोड़ी बनाया है, तो सबने मिलके बनाया है, तो आपको तो ब्लॉक करना ही नहीं चाहिए।
तो वो कहते हैं कि नहीं, तुम लोगों ने भी ऐसे बहुत सारे काम किए, मैं आपको बहुत ही आम भाषा में समझा रही हूँ, ठीक है, कि ब्रिटेन ने भी यहाँ पे जर्मनी का बहुत सारे जो रूट्स थे वो ब्लॉक किए थे, फ्रांस के बहुत सारे रूट्स ब्लॉक किए थे, तो प्लीज़ डोंट टीच अस, हम भी वही कर रहे हैं, अगर हमें यहाँ पे इसराइल पसंद नहीं है तो हम इसराइल का जो है रूट ब्लॉक करेंगे और हम हमारी सोवरेन पावर में है। 1956 तक की आपकी बात हुई थी और अब हम इसे नेशनलाइज कर चुके हैं, तो ये हमारे ऊपर है कि हम यहाँ पे किससे जाने दें। तो ऑब्वियसली एक स्ट्रेटेजिक सोर्स जो है वो आपका ब्लॉक हो चुका है। अब ये तीनों कंट्रीज़ जो हैं ये आपस में मिलेंगी, ये एक प्रोटोकॉल जो है यहाँ पे डिसाइड करेंगी, ये एक प्लान बनाएंगी, ये कहेंगी कि भाई इसराइल जो है तू पहले जाके अटैक करना, ठीक है, तू पहले अटैक करना इजिप्ट पे, और फिर हम क्या करेंगे, हम एक धमकी दे देंगे, जो ये धमकी कौन देगा यहाँ पे, ब्रिटेन और फ्रांस, ठीक है। ये कहेंगे कि ठीक है तो इसराइल और इजिप्ट की लड़ाई यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी, इसराइल अटैक देगा इजिप्ट पे। ये लोग बोलेंगे कि भाई हम तुमको एक ऐसे पब्लिकली आपको धमकी देंगे कि तुम दोनों लड़ाई बंद कर दो वरना हम दोनों आ जाएंगे, ठीक है। तो अब इनको पता है कि जो नासिर है ये लड़ाई बंद नहीं करेगा, तो ये पूरा कॉन्फ्लिक्ट जो है शुरू हो जाता है इस इस Suez Canal के ब्लॉक करने से, ठीक है। अब इसराइल जो है वो आपका करता है अटैक इसके ऊपर, इजिप्ट के ऊपर, और वो भी सिनाई पेनिनसुला में, ठीक है। तो आ, वही ये 1956 की बात हो रही है, इसराइल जो है वो बेसिकली अटैक कर रहा है और आ, फिर जैसे इन्होंने सीवियर्स वाली ट्रीटी में डिसाइड किया था, ये प्रोटोकॉल में डिसाइड किया था कि ये जब अटैक कर देगा तो फिर हम एक पब्लिकली वार्निंग दे देंगे, उसी हिसाब से इनका प्लान चल रहा है। ब्रिटेन और जो फ्रांस है वो क्या करेगा, एक वार्निंग देगा, किसको, इसराइल को भी देगा, इजिप्ट को भी देगा कि भाई तुम दोनों क्या करो, तुम एक सीज फायर करो और दोनों क्या है अपने अपने फोर्सेस को विड्रॉ कर लो। तो तुमको क्या लगेगा कि नासिर इसको रिफ्यूज़ करेगा? नासिर इसको रिफ्यूज़ नहीं करेगा, वो कहेगा तो हाँ ये तो हमारी कंट्री है, हम अपनी कंट्री से कैसे अपनी फोर्स निकालें, आप हमारी कंट्री में आके अटैक कर रहे हो, ठीक है, और आप हमसे कह रहे हो कि अपनी फोर्सेस को विड्रॉ कर लो, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, हम एग्रेसर नहीं है यहाँ पे। इसराइल ने क्या बोल के अटैक किया था? इसराइल आपको पता है कि ये जो गाज़ा स्ट्रिप है, Gaza strip of West Bank सबको पता है ना कि क्या है, पैलेस्टीन वाला, यहाँ पे गाज़ा स्ट्रिप में क्या है, गाज़ा स्ट्रिप जो है वो पैलेस्टीन के अंडर आता है, मतलब यहाँ पे दो स्टेट वाला कॉन्सेप्ट है, स्टेट मतलब पैलेस्टीन पहले यहाँ पे एग्जिस्ट करता था, अब वो पैलेस्टीन जो है वो सिकुड़ के कहाँ पे सीमित हो गया है, इस गाज़ा स्ट्रिप में और ये वेस्ट बैंक वाले एरियाज में, ठीक है। तो अब उस ये जो इसराइल अक्वायर कर रहा है पूरा पैलेस्टीन का लैंड, उसके उसके ऑपोजिट उसके ऑपोजिशन में गाज़ा स्ट्रिप में क्या होता है, ये यहाँ पे रीबल्स जो हैं वो रहते हैं, ठीक है, हमस उनको बोलते हैं। तो यहाँ से पूरा जो है हमले होते रहते हैं किसके ऊपर, इसराइल के ऊपर। इसराइल आपने अभी देखा होगा ना इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट में सब जो हमले होते हैं, जो बॉम्बिंग होती है वो कहाँ से होती है, गाज़ा स्ट्रिप से होती है। तो इसराइल कहता है कि ये जो इजिप्ट है, ये इजिप्ट इन फिदाइन को जो है सपोर्ट करता है और हमारे ऊपर अटैक करवाता है। तो अब ये हमारा पर्सनल इशू हो गया है, इसीलिए हम इसके ऊपर, इजिप्ट के ऊपर अटैक करेंगे, ठीक है। तो ये इसराइल को मौका मिल जाता है, ऑफिशियली ये जस्टिफिकेशन देते हैं कि भाई हमारे ऊपर अटैक हो रहा है, ठीक है। अब ये लोग बोलते हैं कि भाई तुम इसको सीज फायर करो, नहीं, नासिर रिफ्यूज़ कर देता है। उसके बाद क्या होता है कि यहाँ से एयर बॉम्बिंग जो है बहुत ही हैवी एयर बॉम्बिंग हो रही होती है इजिप्ट के ऊपर, और Port Said, Port Said, Port Fuad जो है, पोर्ट सैयद और पोर्ट फुआद कहाँ है, ये आपको दिख रहा है, ये पोर्ट सैयद है और यहीं पे, यहीं इसी वाले साइड पे पोर्ट फुआद है, ठीक है। दोनों पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और ये Suez Canal से दोनों कनेक्टेड, ठीक है। यहीं पे बॉम्बिंग जो है वो यहाँ पे चालू हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे जो इजिप्ट है वो हारने लगता है। उतने में यूएसए को लगता है, यू रशिया जो है वो परेशान होने लगता है। रशिया कहता है कि भाई तुम कहाँ मेरे एरिया में आके तुम आसपास जो है, रशिया भी जो Middle East में वो इन्फ्लुएंस अपना चाहता था, ठीक है, इसीलिए COLD WAR का पार्ट है, COLD WAR वाले टाइम पे हो, हो रहा है। रशिया जो है वो कह रहा है कि भाई तुम आसपास Middle East में उसको इन्फ्लुएंस बनाना है, तुम यहाँ पे क्यों लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, ठीक है। अब यूएसए को लगता है कि अगर यहाँ पे रशिया जो गुस्सा हो रहा है, ठीक है, अगर ये यहाँ पे गुस्सा हो गया और रशिया और आपका कौन, ब्रिटेन और फ्रांस, ये दोनों आपस में लड़ने लगेंगे तो क्या होगा, ये दोनों किसके पार्ट हैं, नेटो के पार्ट हैं। तो मजबूरन क्या होगा कि ये जो लड़ाई है वो स्टार्ट हो जाएगी नेटो वर्सेस रशिया, ठीक है। तो अब यूके और फ्रांस से गुस्सा हो जाएगा कौन, यूएसए। यूएसए कहेगा तुमने ना मुझसे कंसल्ट किया, because अब जो है यूएसए एक मेजर पावर इमर्ज होके आ चुका है आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू। तो यूके से काफ़ी गुस्सा हो जाता है, यूके से कहता है कि तुम यहाँ पे हमसे कंसल्ट किए बिना कैसे तुम इनके ऊपर अटैक कर सकते हो। तो आ, ये यूएसए you, UK से कहते हैं कि भाई तुम सीज फायर को डिक्लेयर करो और लड़ाई जो है तुरंत बंद करो। तो फ्रांस और यूके दोनों को बोला जाता है यूएसए के द्वारा कि लड़ाई ख़त्म करो। और ये इस टाइम पे बोलते हैं जब यूके और फ्रांस जीत रहे होते हैं और जो मिलिट्रीली काफ़ी ये लोग एडवांस स्टेज पे होते हैं, ठीक है। तो यूएसए आप देख रहे हो कि मिलिट्री इनकी सक्सेस हो रही होती है इस पूरे रीजन में, एक्वायर करने वाले होते हैं पोर्ट सैयद और ये सब पूरा एरिया जो है एक्वायर करने वाले होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है यूएसए की तरफ से because of Russia, कि रशिया जो है वो भी यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे इशू था। अब उस टाइम ये इन दोनों पे सैंक्शंस लगा देता है, या जो आपका यूएसए है। और अब्दुल नासिर जो है, अब्दुल नासिर को यहाँ पे जीत मिलती है, जबकि वो लोग हार रहे थे और उसको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलता है पॉलिटिकली कि वो और ज़्यादा पॉपुलर हो जाता है। और ये लोग क्या करती हैं, उस टाइम की फ़ोटो है, ये जो भी सारी यूरोपियन जो शिप्स वगैरह उस टाइम प्रेजेंट थे पोर्ट सैयद पे, वो सारे इनको डुबा दिए जाते हैं, ठीक है, कि भाई अब तुमने लड़ाई शुरू ही की है तो ठीक है, let let us do the damage also. तो ये पूरा जो पूरा शिप्स हैं इसको पूरा डुबा देते हैं और इसको पूरा छः महीना लग जाता है, सिक्स मंथ्स पूरे ट्रेड को नॉर्मलाइज करने में, ठीक है। अब यहाँ देखो पूरा वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो बहुत चेंज हो रहा है। सबसे मेन पॉइंट यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो यूके है, यूके का जो डाउनफॉल है वो स्टार्ट हो चुका है और ये एक लास्ट चीज़ जो थी, जो Suez Canal वाली क्राइसिस थी, इसी को हम Suez Canal Crisis बोलते हैं। जब ये ब्लॉक हो जाता है तो ये क्राइसिस शुरू हो जाती है। ये क्राइसिस के बाद यूके जो आपका है वो आपका पूरा मेजर पावर नहीं रहता है, ठीक है, और यूएसए जो है वो डोमिनेंट है। और यूएसए क्या करता है, एज अ पनिशमेंट ये डीवैल्यू करने लगता है पाउंड स्टर्लिंग को। इनके पास, हर कंट्री के पास कुछ ना कुछ ट्रेड के दौरान एक दूसरे की करेंसी होती है, तो अगर आप क्या करो, अगर आप उसको मार्केट में रिलीज़ कर दो और उसकी सप्लाई बढ़ा दो तो वो डीवैल्यू हो जाएगी वो करेंसी। तो यूके की पाउंड स्टर्लिंग जो है एज अ पनिशमेंट यूएसए उस टाइम क्या करता है, इसको डीवैल्यू कर देता है, ठीक है। तो अब यूके यूके के ऊपर प्रेशर आता है, यूके जो है जल्दी से क्या करता है, सीज फायर डिक्लेयर कर देता है कि हम भैया we are out of this war. France रह जाता है वहाँ पे अकेले, ठीक है। फ्रांस को लगता है कि भाई हमने जब ट्रीटी ऑफ सीवर्स में साइन किया था, हम तो तीनों लोग साथ में थे, तो तुम यहाँ पे हमसे बिना पूछे कैसे बैकआउट कर दिए, कम से कम बताओ तो कि यहाँ पे जो लड़ाई है वो ख़त्म होने वाली है। तो फ्रांस जो है उसको लगता है कि भाई ब्रिटेन जो है वो बिल्कुल भरोसेमंद नहीं है यहाँ पे। और ये ऐसी सिचुएशन होती है जब फ्रांस डिसाइड करता है कि भाई यूके के ऊपर हम रिलाय नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और अब इसका जो शिफ्ट होगा, जो इसके इंटरेस्ट शिफ्ट होंगे वो कहाँ पे शिफ्ट होंगे, इसी समय से यूरोपियन यूनियन जो है वो यहाँ पे इसको स्ट्रांगली डेवलप करा जाएगा, ठीक है। आपको पावर डायनेमिक समझ आ रही है कि किस तरीके से डेवलप हो रही है?
Yes ma'am.
हम्म ठीक है। और इंडिया का क्या रोल था? इंडिया भी उस टाइम डिप्लोमेटिक बातें कर रहा था। इंडिया कह रहा था कि भाई नॉन नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट आप जो है वो उस टाइम प्रोपोगेट कर रहा था, क्योंकि 54 में जो है बैंडुंग कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो इंडिया कह रहे हैं कि भाई यूनाइटेड नेशंस बना हुआ है, उसके तहत आप लोग बात करो और ये जो है सीज फायर करना चाहिए, लड़ाई कर, जो है रोकनी चाहिए। यूके को बेसिकली नेहरू जो है उस टाइम क्रिटिसाइज़ करते हैं बहुत सटली, कोई ऐसे अग्रेसिवली नहीं, बहुत सटली ये लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो यूएसए और यूके, यूएसए और नेहरू दोनों सेम स्टैंड ले रहे हैं कि भाई ये जो वॉर है वो ख़त्म होनी चाहिए, हमें कॉन्फ्लिक्ट नहीं चाहिए Middle East में। और ताकि यहाँ पे यूएसएसआर को मौका ना मिल जाए इंटरवीन करने का, ठीक है? तो एक तरीके का यहाँ पे उसको प्रिवेंट कर रहे हैं यूएसए को, यूएसएसआर को। ब्रिटेन के लिए प्रॉब्लम बहुत सारी होने लगती है। एक यहाँ पे क्या होता है आईएमएफ जब बन रहा है आईएमएफ भी ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशन जो था वो बना था 1944 में। ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस कौन से होते हैं? याद करो। दो ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस सब पढ़ चुके हो इकोनॉमी में, है ना? भूल जाते हो।
मैम आईएमएफ और world bank।
World bank very good तो दोनों का मकसद क्या था? जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म होगी तो एक भाई एक पैसा देगा और एक क्या करेगा? डेवलपमेंट करेगा। डेवलपमेंट करेगा कौन करेगा? वर्ल्ड बैंक करेगा। और एक क्या करेगा? उसका मॉनेटरी कंट्रोल रखेगा कि कहीं कि कहीं बैलेंस ऑफ़ पेमेंट क्राइसिस तो नहीं है। तो आईएमएफ से उस टाइम ले रहा था कौन उधार? ये जो ब्रिटेन था आईएमएफ उस उस उससे उधार ले रहा था। ये भी जो यूएसए है वो ब्लॉक कर देता है कि अब तुम्हें कुछ उधार नहीं मिलेगा, अपने आप करो। एक तो तुम्हारी खुद की कंट्री जो है वो इकोनॉमिक क्राइसिस से डील कर रही है और तुम जाके Suez Canal के ऊपर अटैक कर रहे हो, ठीक है? और इसकी वजह से जो उसकी डोमेस्टिक डोमेस्टिकली जो लोग हैं वो भी विरोध करते हैं, वो कहते हैं कि भाई आप हमारे यहाँ इतना इकोनॉमिक स्थिति सही नहीं है और आप जाके वहाँ पे वॉर कर रहे हो। तो डोमेस्टिक प्रेशर भी ब्रिटेन के ऊपर आ रहा है। यहाँ से ये इसका डिक्लाइन ब्रिटेन का शुरू हो जाएगा। अब ब्रिटेन जो है वो बहुत माइनर पावर बन के रह जाएगा इस इस क्राइसिस के बाद। न्यू फोर्स जो है वो आ जाएगी यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस इमरजेंसी फोर्स। ये इसी टाइम पे इस्टेब्लिश हो रही है, ठीक है? क्यों? ताकि Suez Canal की अब जो सीज फायर हुई है उसको पूरा मॉनिटर करा जाए। अब यहाँ पे ये दोबारा से ना लड़ने लगे, ठीक है? और यहाँ पे क्या करा जाए, फ्री ट्रेड को जो है बढ़ावा दिया जाए कि भाई यहाँ पे कोई कंट्री को ऐसे नहीं है कि किसी की ना किसी की फॉरेन पॉलिसी बन गई कि अब इस कंट्री से हमारी दुश्मनी है तो हम इसको ट्रेड करने से रोक देंगे। तो वो चीज़ को यहाँ पे एड्रेस करने के लिए कनाडा बहुत ज़्यादा एक्टिवली ये फोर्स की स्थापना करवाता है। इसका जो एक्सटर्नल मिनिस्टर होता है उसको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिल जाता है इसलिए कि भाई ये पीस फोर्स बना रहा है उस टाइम, ठीक है। और इसराइल जो है, इसराइल को जो स्ट्रेट ऑफ तिरान जो नहीं मिल पा रहा था उसका एक्सेस इसे मिल जाता है, ठीक है। तो शिपिंग अब ये कर पाएगा, ट्रेड कर पाएगा, इसराइल का फ़ायदा हो जाता है, इजिप्ट का फ़ायदा हो जाता है, ठीक है। और फ्रांस को ये पता चल जाता है कि भाई अब इसे क्या करना है, इसे यूरोपियन कम्युनिटी के साथ दोस्ती करनी है और यूके भरोसा ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। और फ्रांस जो है और यूके जो है, ये दोनों की अब जो पावर है और जो कॉलोनीज़ हैं वो इनकी कम होती जाएँगी, ठीक है। तो अब कॉन्स्टेंटली वर्ल्ड वो ये थर्टी नाइन का मैप है, ठीक है। कॉन्स्टेंटली क्या हो रहा है, ब्रिटेन की कॉलोनीज जो हैं वो लूज होती जा रही है, सब इंडिपेंडेंट होती जा रही हैं, ठीक है। तो ये पूरा इशू था, ये वर्ल्ड ये COLD WAR के टाइम हो रहा है एक तरीके से जो है।
यहाँ पे प्रिवेंट करा जा रहा है कि भाई जो रशिया है वो यहाँ पे ना ना आ जाए। बीच में एक ऑर्गेनाइजेशन बन रही है, उसको हम बोलते हैं सेंटो, ठीक है? सेंटो और पहले इसको बोलते थे बगदाद पैक्ट। बहुत सारे अलायंसेस बनते हैं इस दौरान में, ठीक है? नाइनटीन फिफ्टीज़ में एक सियाटो बन रहा है, एक सेंटो बन रहा है, ठीक है? ये सेंटो याद रखना, सेंटो जो है वो आपका Middle East वाले एरिया के लिए है, ठीक है? जैसे कि आपका इसकी फुल फॉर्म क्या है? सेंट्रल ईस्टर्न ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि Middle East वाले एरियाज के लिए है। पहले इसको बगदाद पैक्ट बोलते थे क्योंकि वहाँ पे कौन था? आपका इराक था। इराक जब बैकआउट कर देता है और यहाँ पे सिर्फ दो तीन चार कंट्रीज रह जाती हैं, ईरान रह जाता है, पाकिस्तान रह जाता है, टर्की रह जाता है, यूके रह जाता है, तो ये चार कंट्रीज जब रह जाती हैं तो इसको सेंटो बोलने लगते हैं, ठीक है। तो ये क्या था? ये एक तरीके का कलेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन था सिक्योरिटी के ऊपर, जैसे नेटो था ना, नेटो ने, नेटो की तरह ये सेंटो भी था, लेकिन बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नहीं था, लेकिन ये एक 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 तरीके से बात करने के लिए एक मीडियम था इन कंट्रीज़ का, ठीक है। ओके, लेटर जो है इनका सियाटो ख़त्म होगा सबसे पहले। सियाटो मैं अभी आपको बताऊंगी कि वो कब आ रहा है। सियाटो ख़त्म होगा, उसके बाद ये वाला जो सेंटो है उसकी भी एग्जिस्टेंस जो है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। सबको समझ आया?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Okay.